तो वीडियो के टाइटल से आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि आज की वीडियो क्या है तो कुछ दिन पहले मैंने यूट्यूब के ऊपर एक पोल डाला था कि आप नेक्स वीडियो कौन सी देखना चाहते हैं और जादा वोट कुरियन दराज शॉपिंग हॉल को मिले थ है कि बहुत सारे पारसल्व हैं आपने वीडियो पूरी अंट तक देखनी है और अगर वीडियो से जएशी लगेगी तो प्लीज इससे जादा से जादा लाइक किया करें शेयर किया करें कमैंट करके जरूर बताया है करें वीडियो कैसी लगे हैं सब्सक्राइब करना मत भ बार-बार in one. तो इतने साइब बार से और मुझे समझनी लग रही थी कि पूनसा पारसल हमें सबसे पहले खुछना चाहिए। तो उमने इनका चलो बॉक्स वाले से स्टार्ट करते हैं तो उसको हम सबसे पहले ऐं ऌपन करते हैं। देखते हैं इसके अंदर क्या आया था तो इसके अंदर मैंने ओर्डर किया था एक जूर्री और्गनाइजर तो लिंक्स वगेरा सब के आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे जैसे जैसे मैं आप लोगों को दिखाती जाओंगे उसी तरह लाइन वाइस जो है सारे लिंक्स वगेरा लगाती जाओंगे तो अभी हम इसको उपन करते हैं और देखते हैं कि यह मुझे किस तरह का रेसीव हुए वे इतना प्यारा लगता है ड्रेसिंग टेबल के उपर अरेंज किया हुआ आपकी सारी जूलरी जो है अच्छे से अरेंज हो जाती है नेजर के सामने रहती है और यह बहुत और्गनाइस लगता है तो यह दो कलर के अंदर अवेलिबल था एक वाइट में और एक ग्रीन में तो वहाँ कोई option नहीं शोग हो रहा था I think white out of stock था तो मुझे green में ही receive हुआ है क्योंकि मैंने safe add to card किया था कोई भी color choose नहीं किया था तो अभी हम इसे open करके मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरहां काया है तो green color भी बहुत जादा अच्छा लग रहा था mirror दिखा रही थी और आप लोगों को three sides मिलती है जिसके अंदर आप अपने necklaces, bracelets और earrings को आप जो है अरेंज कर सकते हैं आप चाहें तो अपने studs भी रख सकते हैं इस जगहां पर It's up to you, आप इसको किस तरहां भी arrange कर सकते हैं तो मुझे बहुत जादा अच्छा लगा था और जब आपको ये use नहीं करना तो आप इसको इस तरह बंद भी कर सकते हैं और ये बिल्कुर भी जादा जगह नहीं लेता अराम से आप इसे बंद करके एक side पे रख सकते हैं मुझे बहुत जादा अच्छा लगा था आप लोगों को कैसा लगा मुझे नीचे कमेंड करके जरूर बताइएगा चलिए ये अपने जल्दी से next parcel खोलते क्योंके first parcel से मैं बहुत जादा खुश थी आप लोगों से जादा मैं excited हूँ क्योंके मेरे पास एतने time से पढ़े होए थे और आपको पता है जब आपके पास एक भी parcel होता है तो उसी time हम उसे open कर लें तो इसके अंदर से निकला था exfoliate glove और साइट पे मैं इसकी screen recording भी चला दूँगी काफी अच्छे reviews थे जहां से मैंने इसे order किया है लेकिन जब मैंने इसको निकाला ना तो मुझे इसका material थोड़ा रेश्मी type का लगा अच्छली मैं खूद इसको first time use करें तो मुझे नहीं पता इसका material किस तरह का होना चाहिए और अगर आप मैंसे भी कोई इसको पहले use कर रहे है तो please मुझे नीचे comment में बताईएगा कि इसी तरह का material होता है इसका तो इसको इस तरह हाथ पर पहन लेते हैं और इसे हम गीला कर लेते हैं उसके बाद आप अपने body से dead skin उतार सकते हैं तो काफी अच्छा मुझे लगा यह product वैसे लेकिन अब मुझे यह नहीं पता किसका material ठीक है के नहीं मुझे थोड़ा सा ना इसमें रेश्मी टाइप का touch हा रहा था मैं तो अपना review आप लोगों को तब ही देश सकती हूँ जब मैं से use करूंगी और मैं फिर ही बताऊंगी के यह हाँ proper तरीके से work कर रहे के नहीं यह जिस काम के लिए है मतलब अच्छे से dead skin उतार रहे के नहीं लेकिन खैर अब आप लोग मुझे बताईएगा जरूर इसके बारे में अभी तक मैं इसको कुछ नहीं कह सकती कि कैसा था लेकिन काफी रीजनेबल प्राइस के अंदर मुझे मिला था लिंक इसका भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी आप लोग वहां से जाके चेक कर सकते हैं चैलेंजी नेक्स पारसल ओपन करते हैं आज के वीडियो में आप लोगों को काफी सारी विराइटी जो है नजर आने वाली है क्योंकि मैंने हर तरहां का जो प्रोड़क्ट है वो और किया था तो मैंने फॉकिलर ब्रैंट से ही साइच चीजें और की हैं एक मैंने उनका लूस पार्डर ओर किया था एक मैंने लीकवड ब्लश ओर किया और एक जो है वो मैंने लीकवड लिप्स्टिक ओर की थी वो पिंक फ्लैश की है शाहइद तो यह मेरा first time है कि मैंने दरास से कोई make-up order किया और मैंने काफी research करने के बाद काफी videos देखने के बाद reviews पढ़ने के बाद इसे order किया था तो अब हम इसे open करते हैं और देखते हैं कि मुझे product किस तरह का receive हुआ इसका जो shade है वो G04 है इसकी screenshot मैं attach कर दूँगी आप लोगों के लिए इसका applicator और इसकी packaging full fit थी यार बहुत मज़े की packaging थी अब हम जदी से इसका swatch कर लेते हैं तो color आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा color आया है तो यहाँ पर मैंने इसे लगा का भी try कर लिए मुझे काफी अच्छा लग रहा था और इसकी smell की बात कर लें तो हलकी से इसके अंदर बबल गम जैसी smell है तो इत्ती जादा नहीं है इत्ती strong नहीं आप कह सकते हैं बस mild सी है उसके बाद आगया जी हमारे पास liquid blush यह मैंने order किया था रेड Focular का ही है red wine आप इसका number भी देख सकते है B01 इसको जल्दी से open करते हैं और आपको इसका shade दिखाते हैं packaging के बात कर लो तो packaging 10 on 10 है आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी bottle बनी हुए और यह glass के अंदर है तो जल्दी से open करके आपको दिखाते हैं तो इसका जो मुझे shade नाम बहुत ही प्यारा लगा था और आप applicator का size देख सकते हैं काफी huge है और pigment देख सकते हैं कितना ज्यादा pigmented है यह तो इसका color ना बहुत प्यारा सा reddish और peach सा shade है और इसका formula इतना smooth है मैंने हलका सा बस applicator ऐसे किया था बहुत smoothly लगा है तो मुझे तो यह बहुत अच्छा लगा है आप लोगों को कैसा लगा है आप लोगों मुझे जरूर कमेंट करके बताईगा सब लिंक्स आप लोगों को नीचे description box में मिल जाएंगा वीडियो अच्छी लगती है तो उसे like किया करें कमेंट करके जरूर बताया करें तो फॉक्यूलर का ही मैंने loose powder order किया था और इसका जो shade है वो 02 है I think transparent ही है चलें इसे open करते हैं और देखते हैं आप packing देख सकते हैं packing दिल जीच जाती है packing के उपर तो full 10 on 10 marks हैं और यह रहा loose powder इसे जल्दी से open करते हैं और देखते हैं इसके अंदर मुझे एक applicator मिला था और यहां पर इन्होंने यह seal किया वज़ा है इसको मैंने भी open कर लिये तो यह applicator की मदद से आप लोग इसे use कर सकते हैं और बाद में इसी के अंदर आप इसे रख भी सकते हैं तो यहां पर मैं थोड़ा सा लगा के बस टेस्ट कर रही थी तो अब हम इसे वापिस से बंद कर देते हैं और अपना next parcel open करते हैं आप लोग मुझे जरूर बताएगा आप लोगों को आज की वीडियो कैसी लगी आप लोगों ने नीचे ज़ादा से ज़ादा कमेंट करने लाइक किया करें में वीडियो को ज़ादा से ज़ादा शेयर किया करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा चैले जी next parcel open करते हैं तो मैंने order किये थे roller और यह मैंने jumbo size में order किये थे यह काफी different size में available थे like small, medium, large और jumbo size में तो jumbo size में आपको तीन ही मिलते हैं आपको अगर 6 करने हैं तो दो दफ़ा पर chase करना पड़ेगा तो मैंने तीन ही पहले order किये तो मैं देखना चाहे थी किसकी quality कैसी है और यह किस तहां के मुझे receive होते हैं तो मुझे काफी अच्छे receive हुए और इसके साथ इन्होंने मुझे तीन clips भी दिये थे तो तीन roller थे और तीन ही clips थे इसका link भी आप लोगों को नीचर description box में मिल जाएगा और site पे मैं screen recording भी चला दूँगी यह असल में जादा तर use होते हैं जिनका जो crown head flat होता है यह काफी पतले बाल होते हैं या कोई भी आपके बालों के अंदर volume नहीं होता तो आप लोग यह roller यूस कर सकते हैं तो में पास थे rollers लेकिन में पास medium size के roller थे वो कुछ काम के नहीं मुझे अतने लगे लेकिन तो फिर मुझे जंबो size के roller मिले दरास के ओपर तो मैंने का इसको हम order कर लेते हैं तो आपको अगर अपना front part या crown head के बालों को अगर आपने जादा bounce देना है तो यह बहुत अच्छा है उसके लिए आप roll करके इस तरह clip लगा सकते हैं उस पे और फिर थोई देर बाद जैसी cool down कर लें और फिर हटा सकते हैं इसको जब भी मैं try करूँगी तो आप लोगों के साथ एक चोटा सा short जो है वो मैं share कर दूँगी चलें जी अपना next parcel open करते हैं सारे चोटे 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 parcels open कर रहे हैं अब हम एक भड़ा सा parcel open करते हैं और देखते हैं इसके अंदर मुझे क्या receive हुआ है अचा ठीक है मुझे पता चलगा मैंने क्या order किया था तो इसके अंदर मुझे दो packet receive हुए थे एक ये वाला और एक ये वाला तो चलें जी से open करते हैं मुझे इसकी जो लिड है वो नहीं अच्छी लगी थोड़ी सी मुझे इसकी जो लिड है वो काफी रफ लगी smooth नहीं थी आप यहां से देख सकते हैं जैसे इन्होंने hood cut किया लिए खेर इतना नहीं फील हो रहा था नॉर्मल ही था और इसको हम इस तरहां बंद कर देते हैं और इसके साथ मिला था मुझे एक glass straw तो ये वाला जो package था इसके अंदर इन्होंने मुझे safely pack करके glass straw भेजा वा था इसको अभी हम खोलते हैं अच्छा मैं ये वाला packet फैंकने लगी थी मुझे ऐसा लगा वो होता है ना कि box के अंदर extra चीज़ें रख देते हैं ताके वो box इदर उदर ना हो लेकिन इसके अंदर straw था तो शुकर करें मैंने फैंका नहीं से तो काफी अच्छे से pack करके इन्होंने दिया वाथा glass straw आप देख सकते हैं challenge अपना next parcel open करते हैं और देखते हैं इसके अंदर मुझे क्या receive हुआ है वैसे मुझे पता चल गया इसके अंदर क्या है लेकिन आप लोगों के साथ इसे open करते हैं काफी अच्छे से pack करके भेजा है इन्होंने तो यह मैंने order की थी 12 lip pencil काफी affordable price थी इसकी यहां पर मैं साइट पे स्क्रीन recording भी चला दूँगी लिंक आपको नीचे description से मिल जाएगा तो इसके अंदर 12 different colors थे और आप packing चेक कर सकते हैं तो जल्दी से इसे खोलते हैं और देखते हैं जल्दी से इसे open करते हैं तो यह मुझे 12 color receive हुए थे और यह matte हैं colors ठीक हैं वैसे मुझे न सारे color एक जैसे लग रहे हैं लेकिन चलें 12 color हैं ऐसे कैसे हो सकते हैं सारे एक जैसे हो इसका जल्दी से हम switch करते हैं तो यहां पर मैं आप लोगों को तीन से चार color जो हैं वो switch करके दिखाऊंगी लेकिन मैंने 6-7 कर लिए थे तो जैसे मैं switch करती जाया थी तो मुझे धेर सारे color जो है न वो नजर आते जा रहे थे जैसे आप देख सकते हैं जो पहला मैंने किया है वो brown color है और जो second मैं करूंगी वो थोड़ा reddish महरूनिश में जाएगा वैसे वो दिखेक ही रहा है लेकिन ऐसा नहीं है वो सब different color है कोई भी एक दूसरे से match नहीं होगा क्योंकि मैं आइस्ता इस्ता करते हैं धेर सारे color जो है वो करती जाऊंगी switch इसमें आपको काफी सारे nude color मिलेंगे pink color मिलेंगे थोड़े से purple shade में मिलेंगे brown shade में मिलेंगे nude color में मिलेंगे तो मुझे काफी अच्छा लगा इसमें हर तरहां की जो है वो variety आपको मिल जाएगी हर color की और सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी कि हर pencil के साथ उसका separate अपना sharpener है तो यह मुझे काफी अच्छा लगा क्योंकि इस तरह की huge jumbo size की pencils होती है उसका sharpener मिलना बहुत मुश्किल होता है यह इसका मुझे plus point लगा दूसरा point जो मुझे सबसे अच्छा लगा वो इसकी price थी यह मुझे 7.99 के अंदर 12 shades मिले थे मुझे काफी अच्छी reasonable price मिली थी इसकी और आप लोग कुछ भी shopping करते हैं तो आप sale में कोशिश करने लिया करें जब sale लगती है न तो काफी price difference आ जाता है तो बातो बातो में हमने सारे shade try कर ली है आप देख सकते हैं कि एक भी shade दूसरे color से match नहीं हो रहा तो यहाँ पर मैं भी आपको close up दिखाती हूँ यह last भी shade कर लूँ कि मुझे मज़ा आ रहा था सारे shade का swatch करने में और यह काफी pigmented थी ऐसी नहीं कि बिल्कु के हलकी सी pencils थी काफी अच्छी pencils थी तो आप देख सकते हैं कि कोई भी color एक दूसरे से match नहीं हो रहा था dark brown light brown फिर दो nude color आ गए थे एक red और एक pink में था और यह बस एक last कर लेते हैं उसके बाद हम फिर आगे next चलते हैं क्योंकि मुझे काफी मज़ा आ रहा था इसके swatches करने के अंदर अब आप देख सकते हैं यह थोड़ा सब baby pink color में चला जाता है light pinkish color में चला जाता है तो बाकी proper जो है वो मैं आप लोगों के लिए एक short बना दूंगी उसके अंदर में सारे swatches आप लोगों को करके दिखा दूँगी तो मुझे यह काफी अच्छे लगे आप लोगों को कैसे लगे आप लोगों को कैसे लगे आप लोग नीचे comment करके जरूर बताईएगा और चलते हैं अपने next parcel की तरफ चलें जी अपना next parcel open करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर मुझे क्या receive हुआ है अच्छा ये वाला जो parcel है ना ये मैंने any three वाली deal में से order किया था तो इसके अंदर तीन चीज़े होंगी और delivery charge इसका नहीं होता क्योंकि ये I think include ही होता है वैसे लेकिन आपको separately paint ही करना पता है तो जल्दी से open करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या मिला है मुझे तो इसके अंदर मैंने order किया था एक make-up pouch एक ये मैंने Korean style के cherry earrings और किया थे और एक मैंने detail brush order किया था ये painting के लिए होते हैं तो सबसे पहले हम इसी को open कर लेते हैं तो ये मुझे 10 pieces मिले थे तो इसको open करने से पहले मैं आप लोगों को इन तीनों की price बता देती हूँ ये मुझे 12.75 के अंदर receive हुए थे तो इन तीनों को भी separate link में नीचे description box में mention कर दूँगी तो आप वहाँ से जाके इसकी जो है वो price देख सकते हैं तो सबसे पहले हम यही paint brush ब्रॉशे open कर लेते हैं जिनको painting पसंद है वो इस तरह के brushes order कर सकते हैं तो इनकी quality 10 on 10 है cheap material नहीं था काफी अच्छे brushes मिले मुझे और काफी reasonable price के अंदर मिले मुझे आप देख सकते हैं कि इन्होंने काफी अच्छे से pack करके भी दिया हैं मैं भी आप लोगों को एक brush जो है वो open करके दिखा देती हैं उन्होंने अच्छे से brush को जो है वो cover करके मुझे दिया था ताके इसके brushes जो है वो खराब नहों हो जाएं तो आप लोगों को कैसे लगे मुझे नीचे comment करके जरूर बताएगा अब हम चलते हैं अपने earrings की तरफ जो ये वाले हैं और ये आप लोग जानते हैं कि कितने वाइरल हुए हुए थे आजकर तो बहुत ही क्यूट ये बने हुए हैं अभी मैं आपको प्रॉपर तरीके से दिखाती हूँ तो जो ये चैडिस है ना ये आप समय लें as a stopper काम करती है और जो गोल्डन वायर है आपने इसके अंदर डालनी है तो ये जो गोल्डन वायर है ये आपकी earrings हैं तो मैं भी आपको इसको डाल के दिखाती हूँ आप इसको इस तरह डालेंगे और हलका सा प्रेस करेंगे ना तो ये अंदर चले जाएंगे कोई इतना हो नहीं था कि बहुत जादा ही टाइट है लेकिनी comfortable थे और काफी अच्छे से जो हैं ये अंदर चले गए थे उसके बाद मैंने इसको पहन के भी देखा था तो काफी अच्छे लग रहे थे अब चलते हैं अपने make-up pouch की तरफ तो ये भी मैंने Korean style के अंदर ही order किया था ये fur वाला था और मैं बिल्कुल भी expect नहीं करी थी कि ये इतना soft आएगा जब मैंने इसको package से बाहर निकाला ना ये बहुत soft था तो ये इतना चोटा भी नहीं है ये medium size का pouch है मैं अभी आपको इसके अंदर size चीज़े भी रख के दिखाती हूँ कि आप इसमें किस ताना रख सकते हैं तो ना ये जादा भड़ा है और नहीं ये जादा चोटा है आप देख सकते हैं इन लोगों ने picture में दिखाया था exact वैसी ही चीज़ आई है मतलब जैसे आप लोगों ने सोचा होता है ना कि इस तरह का प्रोड़क्ट आएगा तो आप कह सकते हैं कि हाँ ये उसी तरह का आई है और दूसरा मैं चाहा रही थी के पूरा ना सेट हो जा मेरे पास जैसे एडिंग्स है मेरे पास तो मैंने का सेम उसी तरह का नेकलेस आजाएगा तो पूरा सेट मेरा कंप्लीट हो जाएगा लेकिन आप देख सकते हैं कलर थोड़ा सा डिफरेंट है color different है लेकिन बना बहुत ही प्यारा हुआ इतना cute लग रहा था ना ये अब ये मैं आपको proper दिखाती है तो बहुत ही प्यारा मुझे लगा ये हाँ ठीक है match नहीं हुआ मतब मैं जो सोच रही थी वैसा नहीं हुआ लेकिन ये था बहुत ही प्यारा तो मुझे तो बहुत अच्छा लगा आप लोगों को कैसा लगा मुझे नीचे जरूर बताईएगा तो इसका लिंक भी आपको मैं नीचे description box में mention कर दूंगी चले जी अपना next parcel open करते है जल्दी से जो next parcel है वो मैंने order किया था nails और आप लोगों को पता है कि मुझे nails का कितना जादा obsession है और ऐसा हो यह नहीं सकता कि मैं कुछ भी shopping haul करूँ और उसके अंदर मैं nails order ना करूँ तो मैंने इस haul के अंदर तीन nails order किये थे तो अभी तो एक है और बाकी जो दो है वो अलग से मतलब parcel के अंदर है तो वो भी अभी हम open करेंगे तो पहले आप यह वाला देख लीजिए और फिर वो भी देख लेंगे हम तो आप लोगों को कैसा लगा आप लोगों ने मुझे बिल्कुल honestly बताना है तो यह मुझे बहुत ही प्यारे लग रहे थे तो एक चीज़ इन्हों ने काफी new की है कि इन लोगों ने इस बार मुझे nail stickers नहीं दिया और ना ही nail filer दिया इन्होंने मुझे glue दी थी साथ में तो यह इन्होंने थोछी changing किया I guess इसके अंदर और वो जो दो nails अभी मैंने open करने हैं आप लोग इंतजार कीजेगा उसका भी तो उसमें हम चेक करेंगे कि उसमें nail glue दी है उन्होंने या nail stickers दी है वो देखेंगे आप चलेंजी यहाँ पर nails आप देख लेते हैं कि कितने ही प्यारे लग रहे थे मैं साथ में अभी मैंने इसको बिल्कुल भी apply नहीं किया तो मैं साथ में जो है screen recording चला दूँगी कि यह लगे हुए किस तरह कि लगते हैं आप देख सकते हैं price की बात कर लेते हैं तो यह मुझे 268 के अंदर receive हुए थे और यह मैं आपके साथ sale price जो है discuss कर रही है यह original price नहीं है original price इसकी 328 है I guess तो आप लोग अगर buy करेंगे तो कोशिश किया करें कि आप sale में से ही लिया करें तो जिनको जादा long nails नहीं पसंद वो यह वाले ले सकते हैं क्योंकि यह बहुत comfortable लगते हैं इनकी जो length है वो इतनी long नहीं है बिल्कुल normal size की है तो आप लोग पसंद करते हैं कि आप जादा long nails ना लगाएं तो आप यह वाले जो है वो try कर सकते हैं यह वाले आपको काफी comfortable लगेंगे इसका link भी आपको नीचे description box में mention मिल जाएगा कैसे लगे मुझे जरूर बताएगा चलते हैं अपने next parcel की तरफ वैसे यह थोड़ा different ही की है इन्होंने इस बार यह glue देखे मुझे काफी ना अच्छा वैसे वो nail sticker ही लगते थे तो इसे हमने वापिस से pack कर दिया और आप हम अपने next parcel open करते हैं तो देखते हैं इसके अंदर क्या है और हाँ मुझे पता चल गए इसमें मैंने क्या order किया था और ये भी मैंने first time ही दरास से order की है और देखते हैं इसकी quality कैसी है किस तरह का मुझे receive हुआ इस सब हम open करके देखते हैं तो जिस तरह मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था आपको इस बार इस वीडियो में हर तरह की variety नजर आएगी मैंने हर चीज इसमें buy की थी जो भी different different types की थी तो आप लोग मुझे बताएगा आप लोगों को वीडियो कैसी लगी तो इसमें से निकला था night suit मैंने एक night suit order किया था और यह silk night suit है तो अभी हम इसको open करते हैं और देखते हैं कि किस तरह का मुझे receive हो है तो यहाँ पर अभी तक color वगयरा सब बहुत प्यारा लग रहा था आप लोगों को red show हो रहा है लेकिन मैंने थोड़ा महरूनिश में मुगवाया था अच्छा जब मैंने इसको यहाँ पर open किया ना तो मुझे धोरा size का difference लगा क्योंकि मैंने इसे large में order किया था और जो मुझे receive हो है वो मुझे small size लग रहा था तो मैंने का चलो कोई बात नहीं size का difference है वो exchange हम करवा सकते है फिर मैं यहाँ पर आप लोगों के लिए video बनाने लग गई कि मैं आप लोगों को दिखाऊं कि stitching कैसी है और stitching no doubt इन्हों ने अच्छी की हुई थी तो यहाँ तक मुझे सब कुछ ठीक लग रहा था क्योंकि मैंने इतने दियान से कपरे का ना material नहीं देखा तो जब यहाँ पर मैं चेक करने लगी ना तो मुझे यह सिल्क नहीं लग रहा था यह ऐसा material था कि आप इसे पहने और यह अभी भट जाएगा पता नहीं यह picture वीडियो के अंदर इतना अच्छा क्यों आ रहा है लेकिन यह बिल्कुल भी material इसका अच्छा नहीं था तो मुझे तो यह night suit बिल्कुल भी पसंद नहीं आया मैं आपको honest review देती हूँ जो चीज मुझे अच्छी लगती है आपको पता है मैं दिल से उसकी तरीफ करती हूँ क्योंकि वो सच में अच्छी होती है और यह बिल्कुल भी paid कोई promotion ही नहीं मैंने अपने पैसों से सब कुछ बाय किया हुए तो इसमें तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि मैं आप लोगों के साथ जूट बोलूँ ऐसा कुछ तो मुझे कौन सा फाइदा होना था मैं आप लोगों के साथ जूट बोल दूँ जो चीज मुझे अच्छी लगती है आप लोगों को पता है मैं उसको दिल से कहती हूँ और जो चीज नहीं अच्छी लगती उसका मैं सीधा कह doet तो कि यह चीज अच्छी नहीं अब मुझे ये night suit बिल्कुल पसंद नहीं आया ये silk ठीक है मानती हूं कि pure silk नहीं होगा obviously आपको high quality वाला silk तो नहीं मिलेगा लेकिन ये बहुत ही low quality थी इसकी मैं आपको explain तक नहीं कर सकती क्योंकि वीडियो के through तो आप लोग material नहीं देख सकते हैं लेकिन ये बिल्कुल अच्छा नहीं था और यहां पर आप देख लीज़ें इन्होंने यहां पर लिखा भी हुए कि ये large है लेकिन ये बिल्कुल भी large size नहीं था तो ये तो मैं return करवा दूंगी तो अभी हम इसको वापिस से pack करके रख देते हैं इसका link भी वैसे मैं नीचे description box में mention कर दूंगी क्योंकि online shopping में आप लोगोंने देखना ही क्या आता है एक तो reviews देखने होते हैं या आपने उसके जो stars जतने दी होते हैं वो देखने होते हैं तो इसका हम वापिस से pack कर देंगे और इसकी मैं complain कर दूंगी आज की वीडियो में बहुत exciting चीज़ हैं क्योंकि मैंने बहुत कुछ ना different order किया हो है मैंने कपडों से लेके hair, accessories से लेके make-up, nails, हर चीज मगवाई है even आपको आगे चलके एक surprise भी मिलेगा I think यही है वो जो भी parcel में open करने वाली हो तो इसको open करते हैं फिर आप देखते हैं इस तरह पहले बता दिया तो मज़ा नहीं आएगा तो साथ में इसको open करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या receive हो है मैं 100% sure हूँ आप लोगोंने देखके guess भी नहीं किया होगा तो इसके अंदर मैंने order किया था एक hand bag तो ये Korean style bag मैंने order किया था एक चीज़ आप लोगों के साथ अभी share कर देती क्योंकि इसका link available नहीं होगा क्योंकि ये जैसे ही मैंने इसको buy किया था या out of stock चला गया था कभी-कभी ऐसा होता है कि जैसे crazy sale लगती है जिसमें चीज़ें जो है out of stock हो जाती है अगर आप लोगों को याद होगा तो मैंने जब डराज हॉल किया था 200 वाला तो उसमें साड़ी चीज़ें out of stock हो गई थी और आप सब लोग मुझे नीचे comment कर रहे थे कि हमें link दे दीजे link available ही नहीं था और अगर मैं आपको किसी और चीज़ का link दे दूँ ये bag मुझे इतना प्यारा लग रहा था ये perfect है for holidays और university के लिए क्योंके काफी spacious bag है ऐसा नहीं बिल्कुल छोटा सा bag है और मुझे काफी अच्छा लग रहा था इसका color बहुत प्यारा है ना white में है ये हलका सा cream color है और green color के अंदर है तो आप लोगों को कैसा लगा आप लोग मुझे नीचे comment करके जरूर बताईएगा ये मुझे बहुत प्यारा लगा था सबसे अच्छा ना मुझे इसमें ये bag ही लगा था क्योंके होता है ना कुछ चीज़ें आप लोग अभी expect नहीं करते कितनी अच्छी आ जाएंगी लेकिन कुछ चीज़ें बहुत अच्छी आ जाती है तो इसका link available नहीं है मैं आप लोगों को इसकी price बता देती हूँ ये मैंने order किया था 1000 के अंदर तो इसकी total price round figure करने तो 1000 थी आप लोगों को ये bag कैसा लगा मुझे नीचे comment करके जरूर बताईएगा और ये वीडियो बहुत ही लंबी हो गई है तो इसलिए इस वीडियो को यहां पर ही हतम करते हैं और इसका part 2 का wait कीजेगा क्योंकि इतनी लंबी तो YouTube के उपर भी upload नहीं होगी अगर आपने वीडियो एंजॉय की है तो इस वीडियो को जादा से जादा लाइक कीजेगा कमेंट करिएगा शेयर करना मत भूलेगा और सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में अपना धे सारा ख्यार रखेगा दौाओं में आद रखेगा लाहाफिज